ओम शांति। मैं अनीता वालिया, निवासी हिमाचल प्रदेश। मैं ज्ञान में तकरीबन छः साल से हूँ और उससे पहले की अगर मैं परिस्थितियाँ देखूँ अपने घर की तो मेरे घर में इतने हादसे हुए कि और मेरा इतना डाउनफॉल हो चुका था कि मैं जीने की राह भी बिल्कुल भटक चुकी थी। जीने की चाह मेरी ख़त्म हो चुकी थी। बस मेरी ज़िंदगी में था एक अवसाद, स्ट्रेस, डिप्रेशन, बस गुस्सा, इन सभी चीज़ों ने मेरे घर में पूरी तरह से जगह बना चुके थे। लेकिन तीन चार साल जब ये परिस्थितियों में जूझते हुए मैंने बहुत कुछ सहन किया, बहुत कुछ सहन किया, इतना कि मतलब कि वो मेरे ज़िंदगी के सबसे एक क्या बोलूँ कि बहुत ही मतलब कि बुरे दिन थे जब मैं इतने अवसाद में, इतने स्ट्रेस में रही। लेकिन फिर मुझे माउंट आबू जाने का मौका मिला और बाबा की गोद मिली और उस बाबा की गोद में मुझे ऐसे लगा कि कि मुझे मेरे बाबा ने अपने बाहों में उठा लिया। मेरी ज़िंदगी खुशियों से भरने लगी, मेरे अंदर से खुशियाँ पैदा होने लगी। जो खुशियाँ मैं बाहर ढूंढ रही थी वो खुशियाँ मेरे अंदर से निकली। वो खुशी, वो हंसी, वो मुस्कुराहट, वो नई जागृति, वो नई चेतना मेरे अंदर से निकलने लगी। सिचुएशंस मेरे बाहर थी, एज it is थी, वो बाहर ही थी, लेकिन मेरे अंदर की जो स्थितियाँ थी वो बिल्कुल बदल चुकी थी बाबा की गोद लेते ही। और उन स्थितियों में मैंने अपने परिवार में बहुत ज़्यादा बदलाव देखा, मेरे घर का वातावरण बदलने लगा। मैं व्यवसाय से एक टीचिंग में हूँ, तो मैंने अपना ये ज्ञान जो था अपने इस व्यवसाय में डालना शुरू कर दिया। मेरे बहुत सारे टीचर भाई बहन, अध्यापक भाई बहन जो थे वो भी इन्हीं परिस्थितियों में जूझ रहे थे। उनको भी ऐसी ऐसी स्थितियाँ, क्योंकि आजकल के ज़माने में अगर हम देखें तो हमें जॉब का, एजुकेशन का कितना स्ट्रेस है, उसी स्ट्रेस में हर कोई जूझ रहा था। तो मेरे इस व्यवसाय से मुझ मैं बहुत सारी आत्माओं से रोज़ मिलती हूँ, कितनी आत्माओं से मैं मिलती हूँ, छोटे बच्चों से मिलती हूँ, टीचर से मिलती हूँ, यंग यंगस्टर जो टीनेजर्स हैं उनसे मिलती हूँ। वो अपने व्यवसाय के लिए, आगे अपने जॉब के लिए, आगे अपने फ्यूचर के लिए वो इतने चिंतित रहते हैं और मैं उनका हमेशा हर पल, हर दिन, हर घड़ी उनका मार्गदर्शन करती हूँ, उन्हें अंदर से स्ट्रॉन्ग बनाने की कोशिश करती हूँ। और मैं चाहती हूँ कि जो मैंने स्थितियाँ देखी, परिस्थितियाँ देखी, वो और कोई ना देखे, वो अंदर से स्ट्रॉन्ग बने। और ये सब मैं brahmakumaris का इतना thanks करना चाहती हूँ कि उन्होंने मुझे मेरा हाथ पकड़ा और मुझे चलना सिखाया, मुझे जीने की राह दिखाई, मैंने कैसे जीना है वो मुझे सिखाया और परिस्थितियों के बावजूद कैसे अंदर से स्ट्रांग रहकर मैं उन परिस्थितियों को के साथ जूझना सीखी हूँ। तो मैं चाहती हूँ कि हर कोई इस तरह से करे, हर कोई, क्योंकि इस इस दौर में इतना स्ट्रेस है हर चीज़ का। बच्चे हमारे टीनेजर्स पढ़ाई से रिलेटेड इतने स्ट्रेस में रहते हैं, उनके आगे फ्यूचर की उनको चिंता है कि उन्होंने क्या करना है आगे। तो मैं उन बच्चों का काउंसलिंग करती हूँ, उन बच्चों को मतलब मार्गदर्शन करती हूँ कि अंदर से कैसे उन्होंने पावरफुल होना है, कैसे एकाग्र होके उन्होंने अपने फैसले लेने हैं, अपने ज़िंदगी के फ़ैसले लेने। यहाँ तक कि मेरे घर में मेरे बच्चे भी टीनेजर से हैं, वो भी मैं वो भी हर घड़ी हर पल वो भी उन्हीं स्थितियों से गुजरते हैं जो और बच्चे परिस्थिति उनको आती हैं। तो मैं उनका हर घड़ी हर पल जो है उनका मार्गदर्शन करती हूँ, उनको स्ट्रॉन्ग बनाती हूँ। ये नहीं कि उनको झिड़क दिया या उनको गुस्सा कर दिया कि आपको पता ही नहीं लग रहा है, आपको कुछ, आप पढ़े लिखे होने की नहीं, क्योंकि वो पढ़े लिखे तो बेशक हैं लेकिन अंदर से वो बड़े वीक हैं। तो उनकी इस वीकनेस को मैं अपने इस ज्ञान का वहाँ पे यूज़ करती हूँ। उस ज्ञान इस ज्ञान से मैं बहुत सारी आत्माओं को और बहुत सारी आत्माएं जो इतने डाउनफॉल में थी, मैंने उन इत, इतनी आत्माओं को, और वो अभी सेंटर में चलती हैं, इतना thanks करती हैं। मैं बोलती मेरा thanks नहीं करना, आपने बाबा का thanks करना है, उन्होंने मुझे ये राह दिखाई। तो मैं चाहती हूँ कि और भी बहुत सारी जो आत्माएं हैं वो इस राह में चले। और ये सच में मेरे अंदर से, मेरे अं, अंदरूनी अंदर की तहों से ये निकलता है, बाबा के लिए हमेशा शुक्रिया निकलता है। और बाबा ने जो मेरे इतने कड़े संस्कार थे, जो मैं चाहती थी कि शायद कोई कोई नहीं निकाल सकता था, कोई नहीं निकाल सकता था। यहाँ तक कि मैं खुद भी कोशिश करके हार चुकी थी कि मेरे अंदर इतना गुस्सा, इतना डिप्रेशन, डिप्रेशन में मैं हमेशा मतलब कि रहती थी, हर बात का डिप्रेशन, छोटी छोटी बात, बच्चों की कोई छोटी बात, क्योंकि मेरे ऊपर इतनी सिचुएशंस आई। मेरे हस्बैंड के जाने के बाद मेरे बहुत छोटे बच्चे थे और उनको मैंने किस तरह से हैंडल किया। चार साल जब मैं ज्ञान में नहीं थी तो मुझे बड़ी ही ज़्यादा मुसीबतों का सामना करना पड़ा, लेकिन ज्ञान में चलते ही मुझे इतनी ज़्यादा अनुभूतियाँ हुई, बाबा के इतने अच्छे अच्छे एक्सपीरियंस हुए कि मैं अपने व्यक्त नहीं कर सकती हूँ कि बाबा की इतने एक्सपीरियंसेस हुए। और मैं कहती हूँ हर कोई हर कोई brahmakumaris को फॉलो करना ही पड़ेगा, एंड में हर किसी को आना ही पड़ेगा। और यहाँ तक कि मेरे जो टीचर भाई बहन हैं वो इतना मान सम्मान मुझे मिलता है तो सिर्फ बाबा के ज्ञान की वजह से ही मिलता है। अगर हम आम इंसान को देखें और बाबा के ज्ञान वाले इंसान को देखें तो मैं कहती हूँ कि कि बाबा के ज्ञान में कितना अंतर है, कितना बाबा हमें रिस्पेक्ट दे रहा है। मेरे इतने मेरे चारों तरफ परिस्थितियाँ आती हैं, लेकिन मैं उनको बाबा के साथ और बाबा की मजबूती के साथ उन स्थितियों को इतने अच्छे से हैंडल कर जाती हूँ कि मतलब पता ही नहीं लगता कि कब स्थिति आई, परिस्थिति आई और कब वो चली गई, मुझे पता ही नहीं लगता है। तो बाबा का thanks करती हूँ कि बाबा thank you, तूने मुझे मेरा हाथ पकड़ा, मुझे अपने बच्चे की तरह बनाया, मुझे सच में। और मेरा तो बाबा ने मुझे अपना बाबा, मैं जब बोलती हूँ तो मुझे अपने बाबा की याद आ जाती है। तो कैसे मेरा बाबा मेरा हाथ पकड़ के चलते थे, वही बाबा, उस बाबा के जाने के बाद इस बाबा ने जब मेरा हाथ पकड़ा, ये अविनाशी बाबा, क्योंकि वो बाबा तो कुछ टाइम के लिए रहे मेरे साथ, लेकिन ये बाबा अविनाशी बाबा, ये शायद कभी मेरा ज़िंदगी में कभी हाथ नहीं छोड़ेंगे। और मेरा आने वाले सभी यूथ्स को यही मैसेज है कि देखो बेटा, आप लोगों को कितना आगे स्ट्रेसफुल लाइफ है आपकी, आपकी जॉब्स इस तरह की है, हैट्रिक जॉब्स है आपकी, आपको अपने फ्यूचर्स के लिए प्लानिंग्स करनी है, आपने आगे फ्यूचर्स के लिए क्या आगे एजुकेशन के लिए आपने सोचना है, क्या आपने आगे करना है। तो मैं कहती हूँ कि आप ज़्यादा नहीं, थोड़ा-थोड़ा कुछ क्लासेस सुन लो, Shivani बहन की सुन लो, आप बहुत अच्छी अच्छी, इतने सारे हमारे bk भाई बहन हैं, आप peaceofmind घर में, मैं बोलती हूँ सिर्फ एक घंटा मॉर्निंग में लगा लो तो सारा दिन आपका इतना बढ़िया, इतना अच्छा सा निकलेगा कि मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। और आपकी छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स जो भी आपको फेस करनी पड़ेंगी ज़िंदगी में, आप सच में उसको इतने आसानी से, इतने प्यार से निकाल लेंगे। मेरे इतने टीचर भाई बहन जो चले गए हैं, मेरे हमारे साथ ट्रांसफ़र होके चले गए हैं, लेकिन आज भी मुझे याद करते हैं कि दीदी आपने हमें इतना अच्छा मार्गदर्शन किया, हमें जीने की राह दिखाई। तो सच में मैं, मेरे दिल से बाबा के लिए इतना शुक्रिया निकलता है, और ये इसमें कोई वो नहीं है कि सच में निकलता है और है, और जो हकीकत है वो हकीकत है। और अगर आप बाबा का हाथ पकड़ लेते हैं तो मैं बोलती हूँ कि सच में आप जो है ज़िंदगी की इतनी सारी कठिनाइयों में आप आराम से आप ज़िंदगी भर अच्छे से निकाल सकते हो, खुशियों से निकाल सकते हो। अगर हम बाबा के ज्ञान को थोड़ा सी समझ लेते हैं तो कोई इसमें शक नहीं है कि हमारी ज़िंदगी जॉयफुल बन जाएगी, स्ट्रेसफुल से निकल के जॉयफुल बन जाएगी और सच में बन जाएगी इसमें।